मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के मुद्दे पर केंद्र सरकार को राहत की फैसला मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति पर रोक लगाने वाली याचिका को खारिज कर दिया है। वहीं कोर्ट ने कहा है कि इसको लेकर बाद में विस्तृत आदेश पारित किया जाएगा। हम अंतरिम आदेश से कानून पर रोक नहीं लगाएँगे। चुनाव के बीच में आयोग के काम को प्रभावित करना ठीक नहीं है। हालाँकि कोर्ट ने उम्मीदवारों को तेज़ी से शॉर्टलिस्ट करने के लिए केंद्र पर सवाल भी उठाए हैं। कोर्ट ने कहा है कि वह चुने गए चुनाव आयुक्तों की योग्यता पर सवाल नहीं उठा रहा है, बल्कि उस प्रक्रिया पर सवाल उठा रहा है जिसके तहत चयन किया गया। कोर्ट ने कहा कि चयन कमेटी की मीटिंग को 15 मार्च से बदलकर 14 मार्च की कर दिया गया। साथ ही विपक्ष नेता को बैठक से कुछ ही देर पहले नाम दिए गए। कोर्ट ने कहा कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति पर अपना मन लगाने के लिए चयन समिति को अधिक समय दिया जाना चाहिए था। वहीं कोर्ट ने इसको लेकर केंद्र से छह हफ़्ते के भीतर जवाब दाखिल करने को कहा है।